Hello friends, welcome to Ritu boutique. आज मैं फिर से आपके सामने एक स्टिचिंग पैटर्न वाली video ही लेकर आई हूँ। जैसे जैसे हमारे BOUTIQUE में न्यू न्यू डिज़ाइंस बनते रहते हैं तो वो फिर से मैं इंट्रोड्यूस कर रही हूँ उन डिज़ाइंस को आपके सामने। लास्ट video को भी आपने बहुत ही अच्छे से देखा और बहुत प्यार दिया और इस video में भी कुछ इंटरेस्टिंग डिज़ाइंस हैं आपके लिए, तो प्लीज़ गाइज़ आप इसको स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना, आपको ये video बहुत पसंद आएगी। तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे पहले आर्टिकल से जो हमारे BOUTIQUE में बना हुआ है। आ, पिंक कलर की शर्ट है इसमें, आ, बेस इसका ग्लेस कॉटन में, सूट हमने ही सेल किया था हमारे BOUTIQUE में से। तो आ, लोअर इसका ऐसा ही था, ट्रायंगुलर में, सेल्फ में प्रिंट में लोअर था और शर्ट हमारी पूरी प्लेन है। तो हमने इसको थोड़ा इंटरेस्टिंग करने के लिए लोअर का क्लॉथ स्लीव्स में as a frilling use use किया है, नेक पे योक दी है, साथ में हमने लेस को एजिंग में अप्लाई किया है। स्लीव्स पे भी हमने इसी तरह से लेस को अप्लाई करके कलरफुल लेस के साथ अप्लाई किया है। तो ओवरऑल इसकी ग्रेस बहुत ही अच्छी आई है। तो इसमें हमने साथ में दुपट्टा भी कस्टमर को डाई करके दिया था मल्टी कलर के साथ ही। तो इस तरह से कुछ इसका दुपट्टा हमने कलरफुल तैयार करके कस्टमर को दिया था। लोअर एक्चुअली वो ले गए थे, तो इस टाइम हमारे पास शर्ट एंड दुपट्टा ही पड़ा था, तो मुझे लगा कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर दिखाना चाहिए। तो इस तरह से रेगुलर बेसिस पे हमारे पास डिज़ाइंस बनते रहते हैं, तो वही मैं video आपके लिए न्यू न्यू लेके आती रहूँगी टाइम टू टाइम। नेक्स्ट में हमने ये कुर्ता तैयार किया हुआ है। इसके साथ कस्टमर ने लेगिंग वेयर करनी है, क्रीम कलर की लेगिंग वेयर करेंगे वो, ऑफ वाइट है। तो ऑफ वाइट कलर को हमने स्लीव्स पे हाईलाइट किया है और नेक पे भी हाईलाइट किया है। स्लीव्स पे हमने इंसर्ट कर दिया है और नेक पे हमने इंसर्ट ना करके ऊपर ही ले लिया है। बोट नेक है इसके साथ और बैक में हमने स्मॉल की होल और बटन्स के साथ हाईलाइट किया है इसको और बोट नेक ही दिया है इसके साथ। सिंगल ही कुर्ता है हमारे पास, सिंपल पैटर्न है ये वाला, बहुत ही यूनिक सा डिज़ाइन है ये वाला। इस तरह से डिज़ाइंस हमारे BOUTIQUE में बनते रहते हैं।
नेक्स्ट हमने कस्टमर के लिए फ्रॉक स्टाइल सूट तैयार करा है। आजकल फ्रॉक स्टाइल का बहुत ट्रेंड है और प्लाजो और पैंट्स होती हैं इसके साथ। तो हमने ये प्रॉपर सूट ही था, तो बॉडीज़ लेके हमने यहाँ पे और गैदर्स यहाँ पे डाल दी हैं। और एक्चुअली वो इस टाइम प्रेग्नेंट थे तो उनको लगा कि मुझे थोड़ा कुछ लूज़र लूज़र स्टाइल चाहिए और स्टाइलिंग भी चाहिए, तो हमने उसको बॉडीज़ पे हल्की गैदरिंग दी है और फ्लेयर वाला घेरा रख के, और उनके सूट में ये पैनल नीचे ऑलरेडी था तो हमने इसको फ्रॉक स्टाइल कर दिया है। साथ में हमने डोरी ऐड ऑन करी है साइड में और उन्होंने इसके साथ प्लाजो तैयार कराया है। स्लीव्स पे भी हमने हल्का हल्का हाईलाइट किया है इसको डोरी के साथ ही। तो इस तरह से बहुत ही सिंपल और सोबर लुक इसकी आई है, बहुत ही प्यारा सा सूदिंग सा लग रहा है। नेक्स्ट हमने साड़ी को यूज़ करते हुए आ, कली वाली शर्ट तैयार करी है और हमने इसके साथ दुपट्टा तैयार करा है। कली शर्ट मीन्स हम साड़ी को रीयूज़ करते हैं, उसमें से कई बार तो हम प्लाजो सूट्स बना लेते हैं। कई लोग कहते हैं कि हमें साड़ी और दुपट्टा चाहिए, तो इसमें हमने क्या किया, कली वाली शर्ट दी है और साथ में लेसेस दे दी, स्लिट्स क्लोज रख दिए और हाईलाइट हमने लेसेस और पोटली बटन के साथ किया है। दुपट्टा एंड शर्ट हमने साड़ी को यूज़ करके तैयार किया है। तो इस तरह से ही हमने लेसेस दुपट्टे पे भी फोर साइड यूज़ करी है। तो कस्टमर कहता है कि हमारी साड़ियाँ वेस्ट पड़ी हुई हैं तो हमें उन साड़ियों को यूज़ करना है, तो क्यों ना हम इसको ड्रेसेस बनवाएं या फिर सूट में कन्वर्ट करें, क्योंकि कस्टमर्स की अलमीरा भरी पड़ी होती है साड़ियों से, तो वो कहते हैं कि चलो हम यूज़ करेंगे इसको ड्रेसेस के साथ। नेक्स्ट हमने एक सूट तैयार करा है, कली वाला सूट है। इसके साथ हमने पजामी तैयार करी है और घेरे पे हमने एम्ब्रॉयडरी दी है। लाइट बेस का सूट है, कलियां डाल के हमने यहाँ पे लेसेस इन बीच में ऐड कर दी है, इंसर्ट कर दी है। घेरे पे हमने एम्ब्रॉयडरी करी है, पैच वर्क करवाया है हमने। जितनी कलियां हैं इसमें उतने ही हमने पैच वर्क दिए हैं इसमें। लोअर मीन्स इसका बॉटम हमने घेरे वाला वो हमने लेस के साथ ही फिनिश किया है। नेक पे भी हमने एक पैच दिया है और स्लीव्स को हमने बिल्कुल सिंपल रखा है। तो इस तरह से बहुत ही प्यारा लुक आएगा इसका, फ्रॉकी लुक।
बैक में भी हमने इसमें कली तो दी है और साथ में गोल्डन लेस जो है बारीक वाली, थिन वाली, वो हमने यहाँ पे यूज़ करी है। तो हल्का सा ग्लिटरी लुक दिया हुआ है हमने इसको। नेक्स्ट हमारे पास है सिंगल कुर्ता है। एक्चुअली कस्टमर के पास ये स्टफ़ थोड़ा कम था, तो उन्होंने क्या किया कि वो चाहते थे कि मुझे कुर्ता बनाना ही है इसका, मैं नहीं चाहती हूँ कि ये मैं <laughs> इसको छोड़ दूँ। तो हमने उनको बोला कि आप लेसेस लगवाइए इसमें लेंथ इंक्रीज़ करने के लिए। तो हमने बीच में भी लेस को इंसर्ट किया है, इसमें लेंथ भी इंक्रीज़ कर दी है लेसेस के साथ। Front and back both sides पे हमने लेसेस इंक्रीज़ कर दिए, ऐड करके लेंथ को इंक्रीज़ किया है। और शोल्डर पे भी हमने जॉइनिंग देके हॉरिजॉन्टल लाइंस के साथ हमने लेंथ को और इंक्रीज़ कर दिया है। बैक में भी इसी तरह से हमने स्टाइलिंग करके क्लॉथ को ऐड ऑन कर दिया है और स्लीव्स को हमने ब्लैक रखा है और ब्लैक के साथ हमने सारा हाईलाइट किया है इसको। जहाँ पे ब्लैक था वहाँ पे शर्ट का क्लॉथ यूज़ किया है फ्रिलिंग की तरह, और शर्ट में जहाँ रेड है वहाँ पे हमने ब्लैक फ्रिलिंग यूज़ की है हाईलाइटिंग के लिए। तो कुछ इस तरह से इसकी हाई नेक के साथ कुर्ते की इस तरह से लुक आ रही है इसकी। नेक्स्ट भी हमने एक कली वाला कुर्ता ही तैयार किया है कॉटन स्टफ़ के साथ। तो इसमें हमने वाइट को कॉम्बिनेशन में किया है यूज़। उनके पास वाइट सलवार थी तो उन्होंने वाइट सलवार के कलर को बोला कि आप इसको यूज़ करिए, और हमने इसको कली में वाइट लेस को बीच में फिट कर दिया है और स्लीव्स पे हमने पोटली बटन दे दिए हैं। और हाई नेक में हमने सेम स्टफ़ को यूज़ करके साथ में हमने एंकरिंग दे दी है वाइट के साथ। तो बड़ा ही सिंपल एंड सोबर सा डिज़ाइन है। और इसी तरह हमने बैक पे भी कली में लेस फिट कर दी है। तो बहुत ही simple and sober normal routine में डालने वाले ये कुर्तेज़ हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं। नेक्स्ट पीस हमने ये तैयार किया है, सलवार सूट था ये पूरा ही। अभी इसमें हेमिंग वगैरह रिमेनिंग है, तो हमने सोचा कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर दिखाया जाए। इसमें हमने नेक को कुछ इस तरह से सेमी सर्कल के साथ सेट किया है और साथ में हमने वाइट चिकन क्लॉथ को यूज़ करके सेंटर में और साइड्स में हमने सी ग्रीन आउटलाइनिंग दे दी है। बटन्स भी हमने साइड सेंटर में ऐड कर दिए हैं। स्लीव्स और नेक को हमने इस तरह से चिकन के साथ मिक्स एंड मैच किया है। लोअर उनका सेम ही था ऑल ओवर प्रिंट में ही, तो हमने जस्ट नेक को हाईलाइट किया और स्लीव्स को हाईलाइट किया, अदरवाइज सारा ही हमने सिंपल ही रखा है।
नेक्स्ट है येलो कलर का सूट है, लाइट येलो कलर का। इसमें हमने नेक को और स्लीव्स को हाईलाइट किया है। लेसेस है ये क्रॉशेट फैब्रिक यूज़ करके हमने मैरून टच दिया है और साथ में स्लीव्स पे लेसेस ऐड करी है। तो ये सूट हमने boutique में ही तैयार करवाया था, तो साथ में हमने इसके साथ सलवार दी है। कंप्लीट येलो कलर का सूट था और लोअर में हमने इस तरह से लेसेस टू कलर्स की, दुपट्टे में भी यही कलर थे, तो हमने उसको साथ में इस तरह से यूज़ किया है घेरे पे, स्लीव्स, नेक और घेरा। लाइट लाइट से कलर्स यूज़ करे हैं हमने। नेक्स्ट पैटर्न है कली वाला। कलियों का आजकल बहुत ट्रेंड है मार्केट में। कुर्तीज़ भी आजकल डब्ल्यू वगैरह में और ऑनलाइन कुर्तीज़ बहुत मिल रही हैं कली स्टाइल में, तो इसको भी हमने कली स्टाइल में ही यूज़ करा है। सिंगल कुर्ता है ये ब्लू बेस के साथ, और लोअर में हमने रेड कलर और मस्टर्ड कलर को एज ए फ्रिलिंग यूज़ किया है। ऊपर हमने बॉडीज़ दी हैं और साथ में हमने रेड को पट्टी की तरह स्लीव्स पे और अंगरखा स्टाइल साइड में अप्लाई किया है। साइड में हमने डोरी दी है और फुम्मन दिए हैं। बिल्कुल simple and sober elegant look है ये, तो बहुत ही प्यारा लगता है इस तरह से डाला हुआ फ्रॉकी स्टाइल में। नीचे लेगिंग्स के साथ वेयर कर सकते हो आप, और अगर आप नहीं लेगिंग्स नहीं वेयर करना चाहते हो तो ये ऐसे भी एज ए ड्रेस यूज़ किया जा सकता है। बहुत ही सिंपल है ये। इस तरह से हमने नेक्स्ट पीस एक और तैयार किया हुआ है। ये कली वाला है प्रिंस कट में। नॉर्मली शोल्डर कट की कली चलती है, तो ये प्रिंस कट की कली है। इसमें हमें प्रिंस कट की कली के साथ बीडिंग पाइपिंग दी हुई है ब्लू कलर की, जो कि इसमें डॉट डॉट्स हैं, पोल्का डॉट्स, तो उसके साथ हमने ब्लू कलर को हाईलाइट किया है, कलियों में हाईलाइट किया है, नेक को हाईलाइट किया है विद पाइपिंग, और सिंपल सोबर बटन्स दिए हैं इसके साथ हमने। और स्लीव्स को भी एज ए पट्टी लगा के सेम स्टफ़ की, क्योंकि ओवरऑल रनिंग सूट था ये और ब्लू कलर ही इसके साथ चलना था पाइपिंग में, तो हमने इस तरह से इसको सिंपल सोबर रखते हुए प्रिंस कली के साथ पाइपिंग दी है। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये हमारा आज का लास्ट पैटर्न था। तो आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, और लास्ट वीडियो भी आपने बहुत देखी है और SUBSCRIBE भी किया है, तो इस बार भी आप मेरी वीडियो को देखना, मेरे डिज़ाइंस किए हुए सूट्स को देखना और शेयर करना, LIKE करना और SUBSCRIBE करना। Thank you so much.